तो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊँगी आप लोगों को कि हम लोग tulsivivah कैसे करते हैं। तो हम लोग Jharkhand के हैं और रांची में मैं अभी थी, तो अभी tulsivivah रांची में ही कर रही थी, तो अपनी बहन के घर थी। और यहाँ पे हम सबसे पहले चावल को पीस कर अच्छे से शुद्ध तरीके से पाउडर बन-, पाउडर को पानी में घोल के यहाँ पे रंगोली बना लिए। और इसमें हमने tulsivivah के सारे सामग्री को रख लिया, माला, चुन्नी, मौली धागा, सिंदूर और प्रसाद, चूड़ी, टिकली, बिंदी सब रख लिए थे। और अभी हमने रंगोली बनाने के बाद जो चावल होते हैं जिसे अर्पण बोला जाता है, तुलसी में लगाएँगे, तुलसी जी के पेड़ में लगाएँगे और फिर उसमें हम सिंदूर भी लगाएँगे। और एक पीढ़ा होती है लकड़ी की, चौकी या पीढ़ा, जिसे रंगोली के ऊपर रखा जाता है, और इसमें भी हम अर्पण लगाएँगे और फिर सिंदूर लगाएँगे। तो ये हमारी बहन जो बड़ी दीदी है मेरी, वो केतारी जिसे ईख बोलते हैं, उसे वो लगा रही थी, क्योंकि मंडप बनाते हैं ना तुलसी जी के पेड़ में सारे किनारे किनारे, तो हमने सिंदूर लगा लिए थे तुलसी पेड़ में। और उसके बाद पीढ़ा जो चौकी होती है उसमें भी सिंदूर लगा लिए थे। और अब हम बारी बारी से tulsivivah करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे सिंदूर लगाई और अब हम क्या करेंगे, चुन्नी बांधेंगे, फिर माला पहनाएँगे, उसके बाद चूड़ी पहनाएँगे माँ को तुलसी को, फिर टिकली लगाएँगे। इस तरीके से सारे, अ, चीज़ों को हम करेंगे। उसके पीले कपड़े हमने विष्णु भगवान के लिए लिए थे, तो जी जो कि हम या तो आप विष्णु भगवान के फ़ोटो रख कर पूजा कर सकती हैं। तो दीदी के घर में केले के पेड़ है, तो दीदी केले के पेड़ में ही पूजा कर लेती है। तो यहाँ पे हमने चुन्नी बांध ली थी और ऊपर से भी एक चुन्नी को ढक दी थी और यहाँ पे चूड़ी, टिकली, बिंदी और सिंदूर सब रख दिए थे और चूड़ी भी हम लोग तुलसी माँ को पहना दिए थे। उसके बाद हमने ग्यारह ग्यारह करके दोनों बहनें दिया लगा ली थी और दिया दिखलाएँगे, अगरबत्ती दिखलाएँगे। प्रसाद में भोग में शकरकंद ज़रूरी है और ईख ज़रूरी है। तो एकादशी के दिन शकरकंद को चढ़ाना बहुत ज़रूरी होती है हमारे घर में। और हम पांच किस्म के अनाज लिए हैं जिसे कि हम घर को भरते हैं। तो पांचों में हमने अलग-अलग अनाज को भरे हैं, जिसमें चावल, मूंग दाल, उड़द दाल, चना, मटर, कुछ भी आप ले सकते हैं। और अभी हम दिया दिखलाएंगे, अगरबत्ती दिखलाएंगे, तुलसी माँ की थोड़ी आरती कर लेंगे अच्छे से। और दोनों बहन हम लोग कर लिए थे। ये देख रहे हैं मेरी भतीजी लोग जो है वो हमारी फ़ोटो शूट कर रही थी। तो ये सब हो गई। अब हम दिया भी लगा दिए थे और दोनों बहन मिलकर खूब अच्छे से पूजे किए। बहुत दिनों बाद दोनों बहन मिलकर हमने पूजा की है, tulsivivah में एक साथ थे। तो ये मेरी बहन की बेटी की शादी है, तो मैं आई हुई हूँ और अभी शादी कुछ ही दिनों में शुरू होने वाली है। तब तक मैंने यहाँ पे अपनी बहन और दीदी के साथ फ़ोटो भी खींच ली थी। और सबसे ज़रूरी बात, हम लोग सुबह में बासी, बासी रंगोली के ऊपर जो पीढ़ा लगाए थे, पीढ़ा में छोटे बच्चों को, कुमारी बच्चियों को बैठा के चुमावन करते हैं। ये हमारा विधि है, ये हमारी नियम है जो हमारी माँ हमेशा से करते आ रही थी और आज हम अपनी बेटियों को भी करते हैं। तो अच्छी लगे तो शेयर, सब्सक्राइब वीडियो को ज़रूर कीजिएगा। Thank you.